हेलो दोस्तों, Trading with Raj YouTube channel में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज इस video में हम बात करने वाले हैं टाटा मोटर्स के बारे में। आज टाटा मोटर्स ने एक बड़ी अच्छी तेज़ी बनाई थी, लेकिन क्लोजिंग के टाइम पे लगातार गिरावट हो गई और इस स्टॉक पे 4.88 मतलब लगभग 5 परसेंट की इंट्राडे में आज गिरावट हमें देखने को मिली। तो दोस्तों, इसके पीछे रीज़न क्या है वो जानने की कोशिश करेंगे और ऐसा गिरावट हो क्यों रहा है, सारा चीज़ें आगे डिस्कस करेंगे इस video में। लेकिन दोस्तों, उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट है, इसी प्रकार के वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस करके रखिए और video को एक लाइक भी कर दीजिए। मैं आपके लिए ऐसी video लाते रहूँगा। दोस्तों, आज है 19 अक्टूबर 2021 और आज टाटा मोटर्स का शेयर प्राइस पाँच सौ बारह रुपये पैंतालीस पैसे पे ओपन हुआ था और उसके बाद एक थोड़ी सी तेज़ी बनाई थी, पाँच सौ सत्रह रुपये चालीस पैसे तक का लेवल हमें देखने को मिला। उसके बाद गिरावट शुरू हो गई और चार सौ छिहत्तर रुपये तक का लो बनाते हुए फाइनली यहाँ पे चार सौ चौरासी रुपये पचहत्तर पैसे पे क्लोजिंग हुई और 4.88 परसेंट की इंट्राडे में गिरावट हमें देखने को मिली। तो दोस्तों, यहाँ पे आज वीकनेस थी, निफ्टी फिफ्टी में भी गिरावट हुई, लगभग 58 पॉइंट की गिरावट हुई आज निफ्टी फिफ्टी में और सेंसेक्स में भी 49 पॉइंट की गिरावट थी। गिरावट इससे ज़्यादा भी थी, 100 पॉइंट तक गिरा था निफ्टी फिफ्टी और उसके बाद रिकवरी भी देखने को मिली और फाइनली जो है गिरावट तो थी आज। तो दोस्तों, ऐसा क्या रीज़न है कि टाटा मोटर्स पे पाँच परसेंट लगभग गिर चुका है? टाटा मोटर्स ने ऑलरेडी बहुत अच्छे रिटर्न दे चुके हैं। 460 इसका पहले बावन वीक का हाई था, उसके बाद जैसे इसको ब्रेकआउट दिया है लगातार तेज़ी बनी हुई है। एक सप्ताह में 21 परसेंट और एक महीने में अड़सठ परसेंट का बेहतरीन रिटर्न दिया है। तो यहाँ पे डिमांड था, थोड़ा सा करेक्शन होना ज़रूरी था और जैसे ही मार्केट को मौका मिला यहाँ पे करेक्शन हुई। मतलब यहाँ पे एक हाई लेवल पे पहुँचने के बाद कोई भी स्टॉक हो, कोई भी स्टॉक हो, आज आप आईआरसीटीसी का भी शेयर जाके देखिए, पंद्रह परसेंट का लोअर सर्किट लगा था, पंद्रह परसेंट का, उसके बाद रिकवरी हुई और सात परसेंट की गिरावट के साथ आज आईआरसीटी क्लोजिंग दिया है। तो मतलब कोई भी स्टॉक हो, बड़ी तेज़ी के बाद गिरावट होती है, करेक्शन होती है। ये सिर्फ एक करेक्शन है, ऐसे करेक्शन का आपको फ़ायदा उठाना चाहिए। और अगर आपने ऑलरेडी शेयर्स खरीद के रखे हैं तो अपने शेयर्स को एवरेज करें और अगर आप फ्रेश एंट्री लेना चाहते हैं तो ऐसा जो समय आता है वो सही समय है। अभी तक मुझे कोई निगेटिव न्यूज़ नहीं मिली है टाटा मोटर्स के लिए जो जिसकी वजह हो गिरावट का। अगर मिलती है तो इस चैनल पे आपको ज़रूर मिल जाएगी। और जब मार्केट में सब तरफ गिरावट हो तो जल्दी मार्केट उठ भी जाता है, कोई दिक्कत नहीं है दोस्तों।
तो यहाँ पे मैंने आपको सारा चीज़ें बता दिया है टाटा मोटर्स के बारे में कि क्यों गिरावट हो रही है। डरे नहीं, घबराए नहीं, कंपनी बढ़िया काम कर रही है और इन्होंने तो अपना टाटा पंच भी लॉन्च कर दिया है। बहुत बढ़िया चल रहा है बिजनेस, इनका कारोबार, कोई दिक्कत नहीं है स्टॉक पे। आप इसको लॉन्ग टाइम के लिए होल्ड करके रखें, आपको अच्छा रिटर्न देखने को मिलेगा। तो चलिए मैंने आपको सारा चीज़ें बता दिया है, तो मिलता हूँ फिर एक नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए बाय बाय दोस्तों, थैंक यू.